मैं उस देश का नागरिक हूँ जहाँ छत्रपति शिवाजी महाराज और सम्राट अशोक जैसा राजा हुआ करते थे। मैं उस देश का नागरिक हूँ जहाँ हर पचास मील पर रूप, पहनावा, रंग और मजहब बदल जाया करता था। मैं उस देश का नागरिक हूँ जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया को पाया जाता था। मैं उस देश का नागरिक हूँ जिसे अपने भूगोल के पहले इस ब्रह्मांड का भूगोल समझ आता था। नमस्कार, वंदे मातरम। मैं आपका दोस्त वीर सिंह NAVIN AWAZ से। दोस्तों, सोशल मीडिया पे और लोगों में चर्चाएं बहुत हैं और उस चर्चाओं को, उस चर्चाओं के बारे में मैंने सोचा क्यों ना इस पे एक प्रत्यक्ष रूप से आपके सामने आके एक चर्चा कर लिया जाए। जी हाँ, जिला परिषद आचार संहिता लग चुके हैं। आने वाले सात जनवरी को, दो हज़ार सात जनवरी 2020 को चुनाव है और अभी से माहौल तेज हो चुके हैं। जी हाँ, मैं रहता हूँ जिस गांव में, उस गांव का नाम कांदरी है। मेरा कांदरी गांव टेकाडी-कान्द्री सर्कल में आता है और इसलिए मैं सबसे पहले अपने गांव के बारे में बात करना ज़रूरी समझता हूँ। बाकी के आसपास के जो सर्कल है उसके बारे में भी हम बात करेंगे, लेकिन आज हम बात करते हैं जिला परिषद कांदरी टेकाड़ी के बारे में। जी हाँ, यहाँ से कांग्रेस को उम्मीदवार लगभग लगभग फाइनल है और दाव पेच की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दाव पेच खास करके समझ में आ रहा है बीजेपी के बारे में। जी हाँ, बीजेपी के यहाँ से कुल अभी चार उम्मीदवार ऐसे हैं जो सामने हैं। चार उम्मीदवार मैं, मैं आपको बताता हूँ कि आखिर वो कौन से चार उम्मीदवार हैं जो बीजेपी जिला परिषद टेकाड़ी सर्कल के दावेदार हैं। यहाँ पर रोस्टर एससी महिला हैं, तो एससी महिला के चार उम्मीदवार फिलहाल सामने हैं जो मैं आपको बताता हूँ। सौ सुनीता पृथ्वीराज मेश्राम ये एक उम्मीदवार हैं जो इस वक्त टेकाड़ी के रूलिंग सरपंच है और इससे पहले भी उप सरपंच रह चुके हैं। दूसरे उम्मीदवार की हम बात करें सौ प्रियंका धर्मेंद्र गणवीर। तीसरे उम्मीदवार की हम बात करें तो सौ शालिनी लीलाधर बर्वे और चौथे उम्मीदवार की हम बात करें तो सौ कल्पना शंकर चाहंदे। जी हाँ, ये चार उम्मीदवार हैं जो चारों दावेदार हैं यहाँ पे बीजेपी से। लेकिन इस चारों में जो शुरू प्रथम जो तीन नाम मैंने लिया वो यहाँ का स्थानीय उम्मीदवार है, इस गांव के उम्मीदवार है। लेकिन जो चौथा नाम मैंने आपके पास लिया सो सं-, कल्पना शंकर जी चाहंदे, वो इससे पहले साटक के, के जिला परिषद सदस्य थी और इसे अलग-अलग जगहों पे पारशिवनी तालुका में अलग-अलग जगहों पे जहाँ भी एससी रोस्टर आता है वो वहाँ पे वो दावेदारी करते हैं, चाहे वो साटक हो या फिर वो पारशिवनी हो या फिर वो कन्हान हो या फिर अब वो कांदरी हो। तो जहाँ भी एससी रोस्टर होगा वहाँ पे इनकी दावेदारी होती है और इस बार भी इनकी दावेदारी, अ, कांदरी टेकाड़ी जिला परिषद सर्कल से है। हो सकता है कि इसके बाद अगर दूसरी जगह से कहीं रोस्टर होगा तब उनकी दावेदारी वहाँ से भी हो सकती है आने वाले समय में। लेकिन सवाल ये है कि आने वाले इस चुनाव में आखिर जनता किन मुद्दों पे और किस किन्हें किसे वोट देने वाली है, हम उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो फिलहाल चर्चा ये है कि लोगों की इच्छा है कि जो उम्मीदवार हो या स्थानीय उम्मीदवार होना चाहिए, गांव का उम्मीदवार होना चाहिए, जिससे गांव का नॉलेज है उसे उम्मीदवार उम्मीदवारी देना चाहिए, जो गांव में रहता हो उसे उम्मीदवारी देना चाहिए, जो गांव के सुख दुख छोटे मोटे या फिर बड़े तकलीफ़ में गांव वालों का हमेशा साथ खड़े रहे हो कई सालों से, कई वर्षों से, उन्हें उम्मीदवारी देनी चाहिए। या फिर जो अभी तक अलग अलग जगहों से चुनाव लड़े हो, चुनाव चुनाव लड़ना जिनका पैशन हो, उन्हें उम्मीदवारी देनी चाहिए। तो सवाल कई हैं कि आखिर उम्मीदवारी किसे दिया दिया जाता है। तो मेरा ये मानना है कि ये चुनाव स्थानिक लोगों को और व्यक्तिगत संबंध को देखते हुए दिया जाता है, ना कि पार्टी और पार्टी के कौन से बड़े नेता है वो उनको देख के दिया जाता है। क्योंकि पार्टी का सिंबल और पार्टी के लीडर्स को बड़े चुनाव में देखे जाते हैं, लोकसभा और विधानसभा के टाइम पे देखे जाते हैं। लेकिन अगर नगर परिषद और जिला परिषद की बात करें तो ये स्थानीय जो यहाँ के लोकल चुनाव होते हैं, इसमें अच्छे और अपने लोगों को ही लोग बिठाने के लिए कोशिश करते हैं, ना कि यहाँ पे सिम्बॉल ज़रूरी होता है। सिम्बॉल सेकेंड थिंग है, लेकिन पहले अच्छे लोग और अपने एरिया के लोग, अपने क्षेत्र के लोग और अपनों के बीच का एक आदमी होना चाहिए, ना कि बाहर का उम्मीदवार होना चाहिए। ये मेरा मानना है। क्या बाहरी उम्मीदवार को उम्मीदवारी देना, ये स्थानिक जो उम्मीदवार हैं और जो स्थानिक यहाँ के नागरिक है, गांव के ये दोनों तीन गांव आते हैं और तीनों गांव के जो स्थानिक नागरिक हैं उनके साथ में ये अन्याय होगा या न्याय होगा, इसका फैसला आपको करना होगा। आ, मैं समझता हूँ कि अगर कांद्री, टेकाड़ी या जूनी कामटी तीन ग्राम पंचायत हैं और तीनों ग्राम पंचायत में से अगर कहीं बाहर के उम्मीदवार को अगर उम्मीदवारी दी जाती है तो ये कहीं ना कहीं से कांद्री, टेकाड़ी और जूनी कामटी के लिए एक शर्म की बात होगी कि क्या हमारे गांव में स्थानिक उम्मीदवार नहीं हैं जो बाहरी उम्मीदवार को मौका दिया जाए। अगर बाहरी उम्मीदवार को टिकट दिया जाता है इस सर्कल से तो शायद उन्हें हार का सामना कर पड़ करना पड़ सकता है। और जैसा कि इससे पहले कांद्री ग्राम पंचायत की हम बात करें, जो दो साल पहले चुनाव हुए थे, उसमें भी एक कैंडिडेट को जिन्हें टिकट दी गई थी, वो कैंडिडेट आपस में लोगों में नहीं चल रहे थे, नहीं पसंद किया जा रहा था। उसके बावजूद भी पार्टी ने उन्हें टिकट दिया था, जिसका जिसके कारण आज पार्टी को वहाँ का हार का सामना करना पड़ा। और वैसे ही शायद यही हाल जिला परिषद में भी हो सकता है अगर उम्मीदवारी चेंज नहीं की गई तो। मैंने चार नाम लिया, हो सकता है कि और भी कुछ नाम होंगे, लेकिन चार नाम फिलहाल स्पष्ट रूप से मुझे दिखाई दे रहे। तो कहीं ना कहीं से गांव के साथ तो अन्याय है ही, और मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं से अनुसूचित जाति पे भी अन्याय किया जा रहा है बाहरी उम्मीदवार को डाल के, या जो अस्थाई स्थानिक जो अनुसूचित जाति है उनके साथ में अन्याय किया जा रहा है। पिछले तीस वर्षों में तीस वर्षों में किसी भी दूसरे अनुसूचित जाति को नहीं उभरने दिया गया, जबकि तीस साल से राजनीति कर रहे हैं लेकिन किसी और चेहरों को नहीं उभरने दिया गया। आखिर क्यों उभरने नहीं दिया, यह सोचने और समझने की बात है। आने वाले समय में मैं पंचायत समिति के कौन-कौन से दावेदार हैं, दावेदारी कर रहे हैं, उनके बारे में बताने वाला हूं। और पंचायत समिति से सभी पार्टी की बात कर रहा हूँ, जो जो दावे, दावेदारी कर रहे हैं वो मुझे नीचे मेरा नंबर दिख रहा होगा, मेरे नंबर पे व्हाट्सअप कीजिए कि आप भी दावेदारी कर रहे हैं, ताकि मैं आने वाले वीडियोस में आपकी दावेदारी को मैं बता सकूं कि आप भी दावेदार हैं पंचायत समिति के लिए। तो दोस्तों, सत्ता ये सेवा है या फिर स्वार्थ है, ये आने वाले चुनाव में आपको अपना कीमती मत दे करके यह साबित करना होगा। फिलहाल इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मैं आपका अपना दोस्त वीर सिंह NAVIN AWAZ।